नमस्कार, आप देख रहे हैं JTN NEWS INDIA और आज के इस खास कार्यक्रम में हमारे साथ एक खास मेहमान हैं और इस वक्त हम बात कर रहे हैं बोकारो और धनबाद के श्रम परिवर्तन पदाधिकारी और बोकारो के श्रम अधीक्षक श्री हरेंद्र कुमार सिंह के साथ। सिंह साहब, स्वागत आपका JTN NEWS INDIA।
धन्यवाद आपका। मैंने जितने भी हमारे बोकारो ज़िले के श्रमिक हैं, चाहे वो निर्माण श्रमिक हों, असंगठित श्रमिक हों, प्रवासी श्रमिक हों अथवा ठेका कामगार हों, आज भगवान विश्वकर्मा जयंती के अवसर पे सभी श्रमिक बंधुओं को हार्दिक बधाई एवं शुभकामना।
सिंह साहब, सबसे पहले बोकारो के बहुत सारे ऐसे प्रतिष्ठान हैं जहां मजदूरों से बारह-बारह घंटे काम करवाया जा रहा है। आपको लगता है कि ये लॉफुल है?
सर्वप्रथम तो मैं आपको एक चीज़ ये बताना चाहूँगा विजय जी कि हम बोकारो ज़िले के हमारे श्रम कार्यालय की प्रधान पदाधिकारी उप श्रमायुक्त महोदया श्रीमती अल्पना सिन्हा जी हैं, परंतु आज छुट्टी के दिन होने के कारण आपका आग्रह था कि विश्वकर्मा पूजा है, श्रमिकों का आज दिन है और आज हम लोग जेपीएससी के तैयारी के एग्जामिनेशन की तैयारी के भी बैठक में थे, तो आपके आग्रह को स्वीकार करते हुए मैं तैयार हुआ कि श्रमिकों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दूँ ताकि श्रमिकों को के अंदर एक जागरूकता आए। उसके तहत ऐसा है, लॉफुल का मतलब ये है कि यदि देखिए पूर्व में पहले था कि किसी भी एक दिन में दस घंटा से बेसी ओवर मैंने काम नहीं कराना है, आठ घंटा नॉर्मल ड्यूटी हुआ, दो घंटा ओवर टाइम। परंतु बाद के दिनों में, हाल के दिनों में इसमें कुछ संशोधन किया गया है। अगर कोई कंटिन्यू तो बारह घंटा प्रतिदिन तो नहीं कराना चाहिए, क्योंकि उसको आराम करने का समय नहीं मिलेगा। अगर कोई कराते हैं और यदि उसका अधिकाल मजदूरी मैंने मत अर्थात उसका ओवर टाइम मजदूरी नहीं देते हैं, अधि हाँ अतिरिक्त भुगतान जो सामान्य मजदूरी की दुगना होनी चाहिए नहीं देते हैं और ऐसा शिकायत हम लोग के पास आता है तो हम लोग उसका उस पैसे को अंतर्राशि को दिलाते हैं और जो हठी नियोजक होते हैं उनके विरुद्ध मुकदमा दर्ज करते हैं, सक्षम न्यायालय में दावा पत्र भी दायर करते हैं और अभियोजन भी दायर करते हैं।
अतिरिक्त अतिरिक्त भुगतान।
उसी क्रम में मैं आपको बता दूं कि तेनुघाट थर्मल पावर के एक संवेदक हैं, उन्होंने मतलब जैसे अधिकाल मजदूरी का भुगतान नहीं किया था तो उसका राशि जोड़ के उस पर दस गुना मुआवजा जोड़ के दायर किया गया था, तो जिसमें हमारे जो अथॉरिटी हैं उनके द्वारा उस पर निर्णय दिया गया, न्याय निर्देश दिया गया। वो संवेदक अपील में गए, अपील में भी हार गए, उनके विरुद्ध नीलाम वाद दायर हुआ अनुमंडल पदाधिकारी तेनुघाट में। बाध्य होकर वो मजदूरों से समझौता किए और मात्र एक लाख पचहत्तर हज़ार उनका वास्तविक बकाया था और उन मजदूरों को समझिए कि उसका दुगना हाँ मतलब एक लाख पचहत्तर हज़ार प्लस एक लाख पचहत्तर हज़ार को डबल कर दीजिए, माने उनको साढ़े तीन लाख के आसपास, वो साढ़े तीन लाख भी नहीं, साढ़े चार लाख वास्तविक मजदूरी का और अतिरिक्त दुगना मिला।
उनको भुगतान करना पड़ा तो साढ़े तीन लाख के आसपास।
तो मेरा अपील होगा ज़िले के समस्त नियोजक से, सभी ठेकेदार महोदय से कि यदि आप काम कराते हैं और मजदूरी यदि नहीं देते हैं तो तैयार रहिए, ये कानून है। इसको देखने के लिए सारे लोग सजग हैं, पत्रकार बंधु हैं, यहाँ के श्रमिक संघ के पदाधिकारीगण हैं या श्रम विभाग के अधिकारी हैं। तो ये मैंने अनुरोध है।
सिंह साहब एक और फंडा इन लोगों ने निकाल लिया है। आपका विभाग है अगर वो दबाव डालता है तो भुगतान तो कर देते हैं लेकिन कई बार ऐसा शिकायत आता है कि वो मजदूरों से वापस वो पैसा ले लेते हैं दूसरे दूसरे मीन्स में तरीका उनका अलग अलग होता है ये अपराध के श्रेणी में है।
ऐसा इस पर मैं बता दूँ कि देखिए, जब से हम लोग हैं, एक तो कोरोना काल आया, कार्य की गतिविधियाँ बहुत कम हुई, फिर भी शुरू से इस ज़िले के हमारे उपायुक्त महोदयगण का काफ़ी स्नेह और मार्गदर्शन मिला। तो 2020 में हम लोगों ने अभियान छेड़ा, जो कम मजदूरी दे रहे थे उनको भी बढ़वाया। एक बहुत बड़ा चीज़ यहाँ क्या हो रहा था कि यहाँ पर आपको ये नहीं हो पा रहा था, मतलब जो VDA हम लोगों का होता है उस VDA का भुगतान, हाँ हम ठीक है।
वो रिवीजन मैं उस सवाल पे सिंह साहब मैं आ रहा हूँ थोड़ी देर के बाद उस सवाल पे।
अच्छा, तो हुआ क्या कि हम लोग सजग हुए और ये डिफरेंस हम लोग भुगतान कराए। बोकारो पहला जिला अग्रणी रहा कि लगभग दो करोड़ तिरपन लाख के आसपास हम लोग मजदूरी के अंतर का भुगतान कराए बजाबते। पूर्व के उपायुक्त महोदय के हाथ से भी ये चेक का वितरण हुआ था, अखबारों में भी आया था और उसके पहले भी, अभी भी हम लोग तुरंत कराए हैं।
बिल्कुल।
तो इस तरह है, थोड़ा सजग तो हो सकता है कि जब मजदूरी पूरा देना पड़ रहा हो तो कुछ मजदूरों को शोषण करने का कुछ नया रास्ता अख्तियार कर रहे हैं वो लोग।
लोग इख्तियार कर लेते हैं।
हाँ, ये आपने जो क्वेश्चन किया कि पैसा दे के वापस ले लेना, तो ये श्रम अधिनियम का उल्लंघन लगभग नहीं है।
सिंह साहब एक वापस ले लेते हैं।
ठीक है, हमको देखना है, सजग है। ये पूर्ण रूप से अपराध है। किसी के पॉकेट से पैसा निकाल लेना, जो जिस धारा का उल्लंघन है, उसी तरह ये भी एक धारा है। इस पर जागरूक हम लोगों को करना चाहिए कि उसे मजदूर थाना में सीधे जाके प्राथमिकी दर्ज
सिंह साहब हम लोग जागरूकता की बात कर रहे हैं और मजदूरों के भुगतान को लेकर के बात कर रहे हैं। एक बेसिक सवाल है कि आमतौर पे जो मजदूर हैं वो कम पढ़े लिखे होते हैं या उनके अंदर जागरूकता की कमी है? तो ज़रा स्किल्ड और अनस्किल्ड जो लेबर्स हैं उनका जो लेबर रेट है तो ज़रा उस पर अगर आप रोशनी डाल सके तो।
जरूर जरूर। जैसे अभी वर्तमान में न्यूनतम मजदूरी के साथ VDA को जोड़ के एक ठेका मजदूर के लिए, जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रो स्टील में काम कर रहा हो, डालमिया सीमेंट में या बोकारो स्टील प्लांट में, उसका मासिक वेतन होना चाहिए नौ हज़ार सात सौ ग्यारह रुपया और मतलब इसको समझिए डेली वेजेज होना चाहिए तीन सौ चौहत्तर रुपया। अब अगर उसको कोई दे के उसके इस थोड़ा डरा देता है लोग कि आपको काम से बैठा देंगे, तो ये यहाँ जो मजदूर लोग के बीच में, में मैं कहना चाहूँगा कि उनको भय खाने की आवश्यकता नहीं है। उनके पास गेट पास है। ठेका मजदूर अधिनियम में स्पष्ट प्रावधान है कि अगर किसी ठेकेदार के यहाँ एक सौ मजदूर है तो नियम है कि फर्स्ट कम लास्ट गो, मतलब जो पहले आया है एक नंबर पे जो है जिसका टोकन नंबर वन है वो सबसे अंत में जाएगा। अगर काम कम है तो जो सौ नंबर पे हैं वो जाएँगे, फिर निन्यानवे, फिर अंठानवे। ये कानून को लोग नहीं समझने के कारण मजदूर लोग भय खा जाते हैं। हम लोग को जहाँ शिकायत मिल रहा है हम लोग जोर शोर से इस पर लगे हुए हैं।
सिंह साहब, लोग बात कर रहे थे रेट को लेकर के, स्किल्ड और अनस्किल्ड।
हाँ तो जैसे मैंने बताया कि ये अकुशल मजदूर लोग के लिए नौ हज़ार सात सौ दस रुपया मासिक हुआ, प्रतिदिन का तीन सौ तिहत्तर रुपया पचास पैसा हुआ। ये जो कोई ठेकेदार खटाता है देगा तब। आप यदि उसी मजदूर को स्वयं काम कराते हैं तो उसमें रेट थोड़ा कम हो जाता है। वो है आज के डेट में अकुशल मजदूर के लिए तीन सौ ग्यारह रुपया तैंतीस पैसा, जिसका मासिक हुआ आठ हज़ार चौरानवे रुपया अंठावन पैसा। और जैसे मतलब कुशल का जैसे हुआ तो वो चार सौ तीस रुपया है, यदि कोई आपके घर में काम हो रहा है राजमिस्त्री नियम के हिसाब से। और अगर वही कुशल ठेका मजदूर है तो उसको पाँच सौ बीस रुपया मिलना है। और मेरा आपके चैनल के JTN NEWS के चैनल के माध्यम से समस्त श्रमिकों से, समस्त ठेका श्रमिक हों, चाहे निर्माण श्रमिक हों, चाहे कि कोई भी श्रमिक हो, मैं ये अपील करता हूं कि किसी के साथ भी मजदूरी में किसी प्रकार की डिस्क्रिमिनेशन किसी एम्प्लॉयर के द्वारा, चाहे वो कितना ही सख्त और बड़े दबंग क्यों ना हो, मेरे यहाँ अगर लिखित शिकायत दर्ज करेंगे तो उनको शत प्रतिशत न्याय मिलेगा।
सिंह साहब, एक पॉजिटिव इनिशिएटिव हुआ आपके टाइम में, वो मैं बात कर रहा हूँ VDA को लेकर के, जिसका रिवीजन हर एक छः महीना में होना है। पहले इसमें शिथिलता थी, मगर आपके आने के बाद इस VDA के भुगतान में कैलकुलेशन के आधार पर भुगतान की शुरुआत हुई है। आपको लगता है कि और कुछ काम करना इसमें बाकी रह गया?
काम तो बहुत कुछ करना है। अभी थोड़ा हम लोग का कार्यालय भी बहुत दूर हो गया था, नया भवन बन रहा था। आज संजोग से मौका सौभाग्य मिला कि विश्वकर्मा भगवान के पूजा के दिन हम लोग अपने नवनिर्मित कार्यालय के छत पे प्रांगण में बैठ के बात कर रहे हैं। अब थोड़ा सा बहुत सारा चीज़ होता है, कार्यालय दूर था, मजदूर नहीं जा पाते थे। अब बीच मैंने यहाँ जिला के सारे कार्यालय हैं तो स्वाभाविक बात है कि मजदूर आराम से आएंगे। हम लोग मिलजुल के नया मैकेनिज्म डेवलप कर रहे हैं। हमारी डीएलसी महोदया जो हैं काफ़ी सक्रिय हैं, हमारे वर्तमान उपायुक्त महोदय काफ़ी एक्टिव हैं और उनका काफ़ी इस मामला में हम लोगों के प्रति मार्गदर्शन और सहयोग है। और अभी अनुमंडल पदाधिकारी महोदय भी यंग हैं, उनका भी काफ़ी ये है। पिछले अनुमंडल पदाधिकारी भी आप भी देखे थे, बहुत एक्टिव थे। तो हम लोग अच्छा से अच्छा कर पाएंगे, इसी आशा के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं।
VDA को लेकर के मैं बात कर रहा था कि उसमें
हाँ, VDA में VDA हो या जो आपने बोला कि समय से अधिक काम कराना, हाँ, कैलकुलेशन आधारित भुगतान हो, चाहे किसी से जो ये पैसा माने वापस ले लेने की बात है, इस पर भी हम लोगों का एक हुआ है कि हमारे अनुमंडल पदाधिकारी महोदय की अध्यक्षता में है क्या, ये ज़्यादा शिकायत बोकारो स्टील प्लांट के ठेका मजदूरों में आता है।
कैलकुलेशन आधारित भुगतान कार्रवाई कार्रवाई के
तो ये जबकि ये अन्य जगह ऐसा शिकायत नहीं आता है।
तो इस पर एक हुआ है कि अनुमंडल पदाधिकारी महोदय की अध्यक्षता में राज्य सरकार के श्रम विभाग के पदाधिकारी हम लोग और यहाँ एक्चुअली बोकारो स्टील प्लांट में भारत सरकार के श्रम विभाग के अधिकारी ठेका मजदूर अधिनियम, बोनस अधिनियम और औद्योगिक विवाद अधिनियम आदि देखते हैं। राज्य सरकार के लोग को केवल न्यूनतम मजदूरी हमारे दर का भुगतान करते हैं, तो वो चीज़ हम लोग मात्र केवल वही देख पाते हैं। इसीलिए दोनों सरकार के लोग साथ में रहेंगे और जिला प्रशासन का नेतृत्व निगरानी रहेगा तो हमको लगता है कि बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा।
बेटर रिजल्ट होगा। सिंह साहब, VDA के तरह ही मैं बात बात करना चाह रहा हूँ बोनस को लेकर के 8.33 का ट्रेड चला हुआ है। आपको लगता है कि इसमें भी ये जो भेड़ चाल जो है बोनस को लेकर के उसमें भी कुछ परिवर्तन होना चाहिए?
ज़रूर, जैसे बहुत सारी कंपनियाँ अगर मुनाफा में है, इस अधिनियम में ये प्रावधान है कि यदि आप मुनाफा में हैं तो आपको उस मुनाफा का उस समानुपातिक राशि को सेटॉन में रखना है। आपको बैलेंस शीट कैलकुलेशन माने मुनाफा में है तो आपको ऐसा नहीं है, ये न्यूनतम दर है, अधिकतम दर 20 प्रतिशत है। आपको जानकारी के लिए मैं बताऊँ कि हम लोगों ने एक दो कंपनी में ये मामला पकड़ा, उनका सारा जब अध्ययन किया तो उनको जो भुगतान वो किए थे उसके अतिरिक्त तेरह लाख तिरपन हजार दो सौ चौहत्तर रुपया उनको भुगतान करना पड़ा। ये भी हम लोग प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं, चूँकि थोड़ा अभी आप जान रहे हैं कि मैन पावर का भी कमी बहुत है। जैसे मैं एक अकेला पदाधिकारी दोनों श्रम अधीक्षक का प्रभार में हूँ, पूरे जिला के नौ दस जो भी प्रखंड है श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी के प्रभार में हूँ, धनबाद जिला के श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी के वहाँ एक श्रम अधीक्षक चार चार पद देखते हैं, तो कार्यालय के भी कर्मी थोड़ा कम है, फिर भी हम लोग प्रयास कर रहे हैं सबका सहयोग लेके, और हमको लगता है कि इस दिशा में भी एक नया पहल हम लोग प्रारंभ करेंगे।
सिंह साहब, ESI को लेकर के मैं बात करना चाह रहा था कि ESI में जो रजिस्टर्ड होते हैं मजदूर, जो उनकी स्थिति है, अभी रांची में एक हॉस्पिटल, अभी बोकारो दूसरा हॉस्पिटल बनने जा रहा है, लगता है कि जो उनका जो स्वास्थ्य का जो इंश्योरेंस है ESI के ज़रिए, उसमें कुछ और इजाफा करने की ज़रूरत है?
देखिए, जहाँ तक ESI का बात है, ये भी श्रम मंत्रालय का एक अलग पार्ट है, परंतु इसमें भारत सरकार और राज्य सरकार दोनों का भूमिका रहती है। भारत सरकार के लोग इस कानून का प्रवर्तन करते हैं। इसमें है क्या, कोई भी मजदूर जो मजदूरी करता है तो उसके जो मासिक भुगतान होते हैं उससे उसका point seven seventy five percent काटा जाता है और employer three point two five मिला के फोर पॉइंट हुआ, मतलब फोर परसेंट हुआ, हाँ, वो ESI में जमा कर दिया जाता है।
जो प्रीमियम है वो
ESI का ड्यूटी है कि उस मजदूर को, उसकी पत्नी, उसके बच्चों, उसके माता पिता का समुचित इलाज और हर प्रकार का किसी भी बीमारी का करना है। तो थोड़ा सा अस्पताल के कमी के कारण अब भारत सरकार ने एक निर्णय लेके बड़े-बड़े अस्पतालों को इम्पैनलमेंट कर दिया है। ये एक बहुत खुशी की बात है, सुविधा बढ़ाए।
ताकि सुविधा को बढ़ाया जाए।
जैसे आपको धन बोकारो में मुस्कान अस्पताल, नीलम हॉस्पिटल, आपको के एम मेमोरियल, जो भी बड़े बड़े अस्पताल हैं, उसी तरह अन्य जगह भी इम्पैनलमेंट है।
बड़े बड़े अस्पताल है,
अब मजदूर लोग को क्या करना है कि जो मजदूर है उसको किसी से रेफ़र कराने की आवश्यकता नहीं होती है। केवल उनके जो वार्ड हैं उनको यहाँ के जो डीएसआई के डॉक्टर हैं राज्य सरकार के, उनसे उसको रेफ, रेफ़र कराना है।
कराना होता है,
उसमें थोड़ी कठिनाई आती है, टेक्निकल चीज़ भी है। उनके वार्ड को क्या है कि अंठावन हज़ार का आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, उससे ज़्यादा होने पे वो रेफ़र नहीं कर पाते हैं।
नहीं करते।
यही सब बातें हैं, थोड़ी जागरूकता की अभाव है।
टेक्निकलिटी है उसके अंदर।
जी, एकदम क्लियरिटी है।
सिंह साहब, चूँकि वाइंड अप भी करना है, मैं, मैं आखिरी सवाल ले रहा हूँ, वो ये है कि जो असंगठित क्षेत्र के मजदूर जो निर्माण कार्य में जो लोग जुड़े हुए हैं, उनका जो स्वास्थ्य बीमा है वो सीधा आपके विभाग के अंदर है, तो उस क्षेत्र में अभी तक आप लोगों ने क्या किया है और क्या कुछ करना बाकी है?
जी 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 जी। जी, इसमें ऐसा है कि एक बहुत अच्छा हम लोग उपलब्धि प्राप्त किए हैं। हम लोग लगभग पचहत्तर से अस्सी हज़ार निर्माण मजदूरों को बोकारो जिला में निबंधित कर लिए हैं। और जो मजदूर निबंधित हैं निर्माण मजदूर, अगर उनको किसी प्रकार के, हम लोग दो चिकित्सा का स्वास्थ्य में दो प्रकार का काम करते हैं। एक है चिकित्सा सहायता योजना। मान लीजिए कि कोई मजदूर को किसी भी कारण से, बीमारी से एक्सीडेंट हो गया, पाँव टूट गया, काम करने के दौरान कुछ हो गया, तो जितना दिन वो हॉस्पिटलाइज रहते हैं उतना दिन का न्यूनतम मजदूरी का भुगतान हम लोग कर देते हैं। एक दूसरा चीज़ है कि गंभीर असाध्य किसी को बीमारी हुआ तो उसको हम लोग चिकित्सा प्रतिपूर्ति सहायता योजना बोलते हैं, जिसमें अढ़ाई लाख तक का हम लोग उस हॉस्पिटल को अंडरटेक अंडरटेकिंग दे देते हैं कि इस बीमारी का आप इलाज कीजिए और इनका जो बिल होगा उसका भुगतान हम करेंगे। वो हो गया। और महिलाओं के लिए एक है कि जो महिलाएँ मजदूरी काम करती हैं और वो गर्भवती जब होती हैं तो उनके प्रथम एवं दूसरे प्रसव अवस्था के बाद हम लोग उनको प्रसूति सहायता योजना के तहत उनको भुगतान करते हैं। चूँकि क्या है, आप जानते हैं कि मेटरनिटी बेनिफिट एक्ट है, उसमें अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री जी ने बारह सप्ताह कर दिया, पहले छः सप्ताह था, तो उसी के अनुसार बारह सप्ताह का मजदूरी भी हम लोग उस महिला मजदूर को भुगतान कर देते हैं।
उसको ऐड करके देते हैं। सिंह साहब, मजदूरों के हित को लेकर के आपने बहुत सारा काम किया और ये जो बातचीत हम लोगों की हुई है, हमको लग रहा है कि उनको बहुत सारी जानकारियाँ भी होंगी और उनके अंदर एक जागरूकता भी आएगी।
नहीं, जानकारी जागरूकता की कमी है। अब हम लोग इस माह से ही, मैंने दुर्गा पूजा के बाद से स्टार्ट करेंगे छोटे स्तर पे, मतलब मैंने उसको कहिए कि सेमिनार नहीं, पंचायत स्तर पे थोड़ा नुक्कड़ सभा टाइप का जागरूकता के लिए जिंगल से प्रचार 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 प्रसार कराएंगे कि आपको निबंधन कराने पे ये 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 लाभ है, और उसके कारण उनमें जागरूकता जब रहेगी तो वो आएंगे।
जागरूकता की
दूसरा एक आपके माध्यम से और भी कहना है कि वो लोग जैसे किसी बिचौलिया, किसी गलत लोग के बीच में ना पड़े। जब आपके खाता में राशि हस्तांतरित हो ही जाता है तो कोई अगर डिमांड करता है कि हम आपको कुछ कराए हैं तो किसी को कुछ देना नहीं है। और अब आज के डेट में मैं एक और अच्छी बात बता दूँ, हमारे यहाँ जो भी व्यवस्था अब हो गया, अब पहले तो निबंधन ऑनलाइन था, अब लाभ के आवेदन भी ऑनलाइन हम लोग स्वीकारने लगे। अब मतलब जैसे लाभुक कोई है, प्रज्ञा केंद्र से अपना समझिए उसको चिकित्सा सहायता का लाभ लेना है, वो दस दिन हॉस्पिटल में रहा है, तीन सौ ग्यारह रुपये के दर से मैंने जो उसको तीन हज़ार मिलना है, वो अपना आवेदन वहीं से लोड करेगा प्रज्ञा केंद्र से, वो हमारे कार्यालय में क्लर्क के पास आएगा, वो कागज़ चेक कर लिया, वो हमारे पोर्टल में फॉरवर्ड करेंगे, मैं सीधे अप्रूव्ड करूंगा और ऑटोमेटिकली उनके खाता में उतना पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा, जिसमें पारदर्शी कागज़ बचत, बीच में कोई बिचौलिया का कोई एंट्री नहीं।
अपलोड करेगा। हो जाएगा। यानी कि ये
ये सिस्टम ये ये अभी स्टार्ट हुआ है और जब से मैं इस ज़िले में आया हूँ निबंधन ऑफलाइन होता ही नहीं, पहले ऑफलाइन होता था, अब सब प्योर ऑनलाइन।
सिस्टम के अब ऑनलाइन होता है। सिंह साहब अपने वक्त निकाला बात करने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद JTN NEWS को, आपको भी धन्यवाद। ठीक।
ये थे बोकारो के श्रम अधीक्षक हरेंद्र कुमार सिंह और अगली कड़ी में एक और मेहमान से आपकी मुलाकात करवाएंगे और तब तक के लिए नमस्कार।